हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आप ही के YouTube channel online techworld में। और मैं रवि रंजन आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं पेटीएम की तरफ से swipe machine, smart swipe machine की सारी डिटेल। अगर आपका रिटेल स्टोर है या फिर रेस्टोरेंट है या फिर मेडिकल स्टोर है तो आपको कार्ड swipe machine की रिक्वायरमेंट हमेशा होती है। लेकिन ऐसा कौन सा कार्ड swipe machine है जो कि कम चार्ज लेता है, कम एम डी आर चार्ज करता है, जिसका कोई हिडन कॉस्ट नहीं है, ये सारी क्राइटेरिया जो फुलफिल कर रहा है वो है पेटीएम का स्मार्ट swipe machine. हाँ जी, मैंने भी अभी जस्ट अपने लिए एक पेटीएम का swipe machine ऑर्डर कर कर मंगवाया है। उस स्वाइप मशीन के फीचर्स काफी अच्छे लगे मुझे। एक ही स्वाइप मशीन में मुझे स्वाइप भी मिल गया, क्यूआर स्कैनर भी मिल गया, कहीं भी ले जाकर मैं उस मशीन को यूज कर सकता हूं। इसका जो एम डी आर है वो काफी कम है कंपेयर टू अदर बैंक्स के स्वाइप मशीन से या अदर ब्रांड के स्वाइप मशीन से। तो मुझे ये काफी अच्छा लगा, देखने में भी काफी स्लिक सा है, जस्ट लाइक ए स्मार्टफोन, और बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छा है। अगर डिटेल में इसके बारे में जानना है तो वीडियो के साथ बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये पेटीएम का स्मार्ट swipe machine का बॉक्स है। बेसिकली पेटीएम के तीन टाइप के स्वाइप मशीन आते हैं, एक ऑल इन वन है और एक जो है स्मार्ट swipe machine है, दूसरा जो है लिनक्स swipe machine है। लिनक्स और स्मार्ट में फर्क ये होता है कि लिनक्स कीपैड के साथ आता है और स्मार्ट swipe machine में सारा टच के साथ होता है, बेसिकली एक मोबाइल की तरह होता है। और बेसिकली साथ में एक एयरटेल का सिम मिलता है इस मशीन के साथ। ये स्वाइप मशीन आपके पेटीएम मर्चेंट अकाउंट से लिंक होता है, तो जो भी पेमेंट आप कलेक्ट करेंगे इस मशीन के थ्रू वो आपके पेटीएम मर्चेंट अकाउंट में शो करेगा और वहां से आप इंस्टेंटली अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। चलिए इस बॉक्स को ओपन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या क्या है। जैसे ही आप इस बॉक्स को ओपन करेंगे तो आपको एक स्मार्टफोन की तरह एक छोटा सा डिवाइस देखने को मिलेगा जो कि इस प्लास्टिक बैग में रैप होता है। साथ में एक इसके अंदर सी टाइप केबल मिलेगा जो कि बहुत अच्छी बात है। साथ में इसके जो है केबल के साथ चार्जर प्लग मिलता है और इसके अंदर एक पिन होगा और ये ऐसा कुछ बॉक्स होता है। और साथ में एपेक्स का इंस्टॉलेशन मैनुअल है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इसका मैनुअल है, तो इसको अंदर करते हैं और इन लोगों को भी थोड़ा साइड में रख के उसके बाद आपको ऐसा कुछ डिवाइस देखने को मिलेगा जो कि काफी स्लिक सा डिवाइस है। बेसिकली एक स्मार्टफोन की तरह ही है, पूरा का पूरा आगे टच स्क्रीन है, full screen, and back side में यहाँ पर आपको कैमरा मिल जाएगा जो कि क्यूआर स्कैनर का काम करता है। qr code अगर कोई स्कैन करना है तो आप उसको भी स्कैन कर सकते हो। बैकग्राउंड में यहाँ पर साउंड डिवाइस यानी कि जो बीप की साउंड आती है उसके लिए है। एंड यहाँ पर वाईफाई इनेबल है, यानी कि आप इसमें वाईफाई कार्ड के थ्रू भी पेमेंट कलेक्ट कर सकते हो। साथ में नीचे यहाँ पर need help get in touch helpline number है, एपेक्स का लोगो है, उसके बाद मॉडल नंबर है, रेटिंग है। सामने में ऊपर पेटीएम की ब्रांडिंग है, बैकग्राउंड कलर जो है वो पेटीएम के लोगो का ही कलर है। तो दूर से ही आपको अगर ये डिवाइस दिखेगा तो आप समझ जाओगे कि पेटीएम का ही डिवाइस है। साइड में एक ऑन ऑफ के लिए बटन है, दूसरा साउंड जैसे कि मोबाइल में लो एंड हाई वॉल्यूम करने के लिए बटन्स होते हैं उस टाइप के बटन्स है। बगल में यहाँ पर एक रीसेट का बटन I think दिया हुआ है। साथ में यहाँ पर सी टाइप केबल लगाने का, because इसको आपको चार्ज करना पड़ेगा मोबाइल की तरह। साथ में यहाँ पर अगर आप देखोगे इस कॉर्नर पे जहाँ पर वॉल्यूम और ऑन ऑफ का बटन है, उसके बगल में ही यहाँ पर सिम इंसर्ट करने का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। आप इसको वाईफाई के थ्रू भी यूज कर सकते हो, अदरवाइज सिम तो है ही इसके अंदर। जब आपके पास ये डिवाइस आता है तो इसको फर्स्ट टाइम आपके मर्चेंट अकाउंट के साथ लिंक करना होता है। ये लिंक पेटीएम के जो सेल्स पर्सन होंगे या टेक्निकल पर्सन होंगे वो करके देते हैं। तो बेसिकली मैंने ऑलरेडी करवा रखा है तो मुझे इसको सेटअप करने की जरूरत नहीं है। इसको ऑन करने के लिए मोबाइल की तरह ही आपको इसको सिंपली थोड़ी देर दबा के रखना है एंड ये ऑन हो जाएगा। अब ये ऑन होने के बाद इस टाइप से स्क्रीन आ जाती है जिसमें एक साइड में पेमेंट की होती है, दूसरे साइड में बिलिंग की होती है। बिलिंग इनका इनबिल्ट जो पीओएस है उसके बारे में है, उसके बारे में मैं आपको किसी और वीडियो में बताऊंगा कि आप इनकी बिलिंग सिस्टम को कैसे यूज कर सकते हो। इस वीडियो में मैं पेमेंट कलेक्शन की बात करने वाला हूं। इस स्वाइप मशीन को यूज करके पेमेंट कलेक्ट करूंगा और ये बेसिकली मेरे रिटेल स्टोर पे यूज होने वाला है। मेरे पास ऑलरेडी पेटीएम के स्वाइप मशीन पहले से भी अवेलेबल है, लेकिन मुझे एक और मशीन की रिक्वायरमेंट थी तो इसलिए मैंने अलग से ऑर्डर करके इस डिवाइस को मंगाया है। और ये डिवाइस मुझे काफी अच्छा लगा because as a mobile ये बहुत फ्रेंडली है, बहुत छोटा सा है, हल्का सा है। इसको पॉकेट में रख के डिलीवरी के टाइम में काफी यूजफुल होने वाला है। मैं इस डिवाइस से एक पेमेंट कलेक्ट करके आप लोगों को दिखाता हूं और मैं अपने मर्चेंट अकाउंट में भी आप लोगों को लेके जाऊंगा और वहां पर भी शो करूंगा कि किस टाइप से मुझे इस कार्ड के थ्रू पेमेंट कलेक्ट हुई है और क्या शो कर रहा है। यहाँ पर नीचे कार्ड इंसर्ट करने का ऑप्शन दिया गया हुआ है। जितने भी चिप कार्ड है आज के टाइम में वो इंसर्ट होके पेमेंट होती है, या फिर वाईफाई के थ्रू ही पेमेंट होती है। जो पुराना स्वाइप करने का सिस्टम है वो ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। चलिए इससे एक पेमेंट कलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने हंड्रेड रुपीज टाइप कर दिया है और हंड्रेड रुपीज मुझे कलेक्ट करना है किसी भी कस्टमर से। और ये करके मैं कलेक्ट पे क्लिक करूंगा तो मुझसे कार्ड इंसर्ट करने के लिए बोल रहा है, तो मैंने अपना कार्ड नीचे इंसर्ट कर दिया है और ये मुझसे पिन नंबर मांग रहा है, तो मैं इस पे पिन नंबर दे देता हूँ। और जैसे ही पिन नंबर दे के मैं कंफर्म पे क्लिक करूंगा तो ये एक राउंड सर्कल बनाएगा।
Paytm payment of one hundred rupees.
आपने देखा जैसे ही इसने पेमेंट कलेक्ट किया ये एक साउंड वो जनरेट करता है कि आपने कितना अमाउंट कलेक्ट किया है। उसके बाद नीचे से यहाँ से मैं ये हटा दूंगा अपना कार्ड। और साथ में यहाँ पर एक फीचर है एस एम एस के थ्रू एस एम एस के थ्रू इनवॉइस आप सेंड कर सकते हो अपने कस्टमर को भी। अब चलते हैं पेटीएम मर्चेंट अकाउंट में। पेटीएम मर्चेंट अकाउंट जो है कुछ इस टाइप का आपको देखने को मिलेगा। इस पे क्लिक करते हैं और जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आज की कितनी ट्रांजैक्शन है वो सारा शो करेगा। यहाँ पर आपको सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा कि आपके कितने नंबर के ट्रांजैक्शन है, क्या क्या अमाउंट आपने कलेक्ट किया है और बाकी डिटेल में यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। जो अभी हमने पेमेंट कलेक्ट की है, जो डेमो पेमेंट कलेक्ट की है वो नाइन थर्टी फोर पे कलेक्ट की है। इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर सारा डिटेल आपको देखने को मिल जाता है। अगर कस्टमर को रिफंड भी करना है तो आप यहाँ से इनिशिएट कर सकते हैं रिफंड के लिए। तो ये यहाँ से मर्चेंट अकाउंट में काफ़ी सारी चीज़ें होती है। यहाँ से आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि कितने सारे डिवाइस आप यूज करते हो। तो माई सर्विसेज में आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको सारा कुछ देखने को मिल जाएगा। फिलहाल अभी दो डिवाइस में यूज कर रहा हूँ, तो एक डिवाइस का कुछ ड्यू चल रहा है। तो सेकेंड डिवाइस मैंने लिया है वो ये है जो कि ऑलरेडी सारे पेड हैं। डिवाइस यूजेस डिपॉजिट जो है वो फोर थाउजेंड है, प्लस मैंने वन टाइम पेमेंट किए तो मुझे सिक्स थाउजेंड रुपीज चार्ज पड़ा है। और इसमें काफ़ी अलग अलग प्लान आते हैं, जैसे मंथली बेसिस पे, रेंटल बेसिस पे, आपको जैसे सूट करता है उस हिसाब से आप ले सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा, because जब भी इस टाइप की इंफॉर्मेटिव वीडियो अपलोड हो तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, किसी नए टॉपिक पे, किसी नए इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए सेफ रहिए, सिक्योर रहिए। जय हिंद, बाय बाय।